नमस्कार जहने साथियो स्वागत है आपका अपनी यूट्यूप शनल नौकरी शोपाल में साथियो आज किस वीडियो आप फिर से एक नवर्ति कापडेर लेके आ चुके हैं जो दोस्तो ग्राम रोजगार सेवक की है जह दोस्तो यह निकल के आई है राची की तरफ से तो चल पोश्ट की बात करते हैं यहां पर आप सभी को बता जना चाहता हूं कि जीला ग्रामीन विकास अभिकरन राची की तरफ से बरती निकाली गए जो कछरी रोट राची की तरफ से है जह दोस्तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और इस भरती के लिए बरती के लिए बरती कारी तकनिकी सहायक जो सहायक अभियंता के समकक्ष हो और तकनिकी सहायक कनी अभियंता के समकक्ष लेखा सहायक कंप्यूटर सहायक और ग्राम रोजगार सिवक के लिए वरती निकल के आ चुकी है दोस्तों हम लोग यहां पर अगर कोटी वार देखे तो यहां पर यानि कि टोटल बारसट पोश्ट यहाँ पर ग्राम रोजगार सिवक के लिए है दोस्तों आप वीडियो को पाउज करके यहाँ पर देख सकते हैं कि कौन-कौन से पोश्ट के लिए भरती निकाली गई है आगे दोस्तों अगर हम बात करें इस पोश्ट के लिए इस भरती के कि आप कब से कब तक फोश्ट कर सकते हैं तो दोस्तों यहाँ पर मैं आप से बीको बता जना चाहता हूँ 21-09-2013 से लेके 3-09-2013 तक आप इस भरती के लिए फोश्ट कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर आपको ओफिसल वेबसाइट का लिंक दिया गया है जिसके माधिया अप उनलाइन आप फिर्म अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों सेक्षनिक योगयता की बात करें तो प्रखन कारेकरम पताधी कारी के लिए यहाँ पर अनिवार योगयता बताई गया है सरकारी मानिता प्राप्त विश्विद्याल है यह संस्थान से किसी भी संकाय और विशय में असना में पच्पन--33 अंक लाना अनिवार्य यह दोस्तों अगर आपका असना तक में यानिकि ग्रेजुएशन में पच्पन--33 अंक तो आप प्रखन कारेकरम पताधी कारी के l assessment कर जी यहां दोस्तो अगर आपका असनातक में नानिकि ग्रेजोसर में 55% से कम है और आप असनातक कोतर उतिन कर चुके हैं तो आप इस भरती में भाग ले सकते इस भरती के लिए इलिजिबल है आप प्रखन कारेकरम पताधिकारी के लिए फॉर्म फिलब कर सकते हैं वहीं दोस् तो अगर हम लोग तकनिकी सहायक की बात करें सहायक अभियंता के संकश्वाले पत के लिए तो यहां पर सरकारी मायनता प्रफ संस्थान से स्विल संकाय में बी-ई या वीटेक अनिवार योगिता होनी चाहिए अगर आप बी-ई या वीटेक किये हैं तो आप इस पत के डिप्लोमा होना अनिवार है अगर आप डिप्लोमा कंप्लीट किये हैं सरकारी मायनता प्रफ संस्थान से तो आप तकनिकी सहायक के लिए भार सकते हैं लेकिन दोस्तों यहां पर अगला पोस्ट की बात करें लेखा सहायक के लिए तो अगर आप सरकारी मायनता प्रफ योगयता मांगी गहें कि सरकारी मायंता प्राफ उस्तियादा से BSC Commerce owners या BSC computer समान या BCA या समान असनात उतीर्णता के पस्चात PGDCA उतीर्ण होना आउस्यकता है ठीक है नो दोस्तों अगर आप इन सभी में उतीर्ण है तो आप computer सहाया के लिए phone fill up कर सकते हैं लेकिन दोस्तो मेन हम लोग आज देखने वाले ग्राम रोजगार सिवक के लिए ठीक है ना दोस्तो ग्राम रोजगार सिवक के लिए क्या योगयता मांगी गए तो सरकारी मायनता प्राप्त विस्थिद्याले संस्थान से intermediate या metric परिक्षा किये हैं उसके पस्चात अगर आप किये हैं तो आप इस बर्ती में भाग ले सकते हैं ठीक है ना अगर तो यहां पर आप इंटर्मीडिट किये हैं उसके बाद सनातक किये हैं तो भी आप इस बर्ती में भाग ले सकते हैं ठीक है ना तो चलिए अगर हम लोग आगे बढ़त के लिए समान्य वर्ग को यहां पर 35 वर्ष होना जरूरी है अधिक्तम और दिभ्यांग जन्नों को 40 वर्ष होना चाहिए और पिछड़ा और अतियंत वर्ष समान्य लोगों के लिए और दिभ्यांग लोगों के लिए महिला हो या पुरूस दोनों के लिए यहां पर 40 वर्स समाण्य के लिएो और विकलांग लोगों के लिए्यांट के लिए 57 अधिक्तम मांगा गया है अगे दोस्तो यहां पर बोला जा रहा है कि अगर आप भारतिय नागरिक हैं तभी आप इस बर्ति के लिए फोर्म फिलप कर सकते हैं और यहां पर दोस्तों आरक्षन की बात करें तो अनसुची जाती और अनसुची जन जाती और पिछले वर्गों के अव्यार्थियों के लिए यहां पर आरक्षन की भी सुईधा दी गई है ठीक है ना आगे बढ़ते हैं दोस्तों यहां पर मेंड पॉइंट में आते हैं कि आपकी सेलेरी क्या रहने वाली है सेलेरी क्या होने वाली तो दोस्तों यहां पर प्रक्षन कारेकरम पताधी के आरी की बात करें तो यहां पर 23,140 रुपे प्रती माह की सेलेरी होने वाली व और computer सहायक को 24,300 मिलने वाली है और दोस्तो ग्राम रोजगार सेवा को यहाँ पर 11,000 तक आपको salary मिलने वाली है देरे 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 दोस्तो यह बढ़ती है ठीक है ना तो आपका minimum salary 11,000 रुपे होने वाली है तो दोस्तो इस प्रकार से इसभर्ति का update था दोस्तो अगर आप आ सकते हैं यहाँ पर दोस्तो आपको website भी दिया गया है आप इस website में visit करके online माध्यम से apply कर सकते हैं अगर दोस्तो online किस प्रकार से करना है उसका वी एक details वीडियो पाना चाहते हैं तो आप comment box में comment करके बताए मैं उसका वी details वीडियो बनाके डाल दूँगा आने वाले वीड वीडियो से कुछ जानकारी मिली हो तो वीडियो को जरूर से एक लाइक किजिएगे मेरी motivation के लिए और आगे ऐसे ही नए नए भरती के आपडेट पाने के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरू दबा दिजिएगा चलिए आगे आने वाले वीडिय इससे एक नए भरती के साथ मिलेंगे तब तक लिए अपने ख्यार रखेगा जहिंद बंदमातराम